हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel Target High में। आज हम एक नया वीडियो लेके आए हैं एक नए टॉपिक के साथ, और जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो histopathology पर रहेगा या Tissue Processing पर रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं histopathology और Tissue Processing क्या होता है। Histo means tissue, pathology means disease condition. तो ऐसे टिश्यूज़ होते हैं जिनमें डिजीज़ कंडीशंस पाई जाती हैं और इन्हीं टिश्यूज़ को हम अंडर माइक्रोस्कोप देखते हैं इनकी एबनॉर्मेलिटी चेक करने के लिए। तो इन टिश्यूज़ को जब हम लेते हैं, इनको ऐसे ही नहीं देखेंगे, टिश्यू हमने लिया तो देखेंगे अंडर माइक्रोस्कोप, ऐसा नहीं होता। इनको बहुत सारे प्रोसेस के साथ गुजरना पड़ता है, जैसे Grossing हो गया, Fixation हो गया, Dehydration हो गया। आगे हम सभी स्टेप्स पढ़ लेंगे। तो जनरल एक कंसेप्ट है कि टिश्यू को प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, वो होता है Tissue Processing. अब आपको जनरली समझ में आ गया होगा कि histopathology क्या मतलब होता है और Tissue Processing मतलब क्या होता है। सबसे पहले हम देखते हैं हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है इस वीडियो में, लर्निंग पॉइंट्स क्या-क्या रहेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ Tissue Processing क्या है, उसके बाद receiving, labelling of specimen, fixation, grossing and decalcification चीज़ें देखने के बाद हम देखेंगे Tissue Processing या Automatic tissue processor भी हम आगे डिस्कस करें-, करेंगे। इस Tissue Processing में क्या-क्या स्टेप्स हमने पढ़ने हैं वो आप देखें। Fixation पढ़नी है, Dehydration, clearing, infiltration, impregnation, embedding, sectioning, ये स्टेप टू स्टेप हमने ये चीज़ें हमने फॉलो करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का टॉपिक Tissue Processing। प्रिंसिपल यही है Tissue Processing का। सबसे पहले हमें टिश्यू को फिक्स करना है एक फिक्सेटिव में ताकि वो प्रिजर्व रह सके। उसके बाद उसे एम्बेड करना है, उसके बाद सेक्शन कटिंग करनी है उस टिश्यू की, उसके बाद उसे अंडर माइक्रोस्कोप देखना है। तो यही है हमारा प्रिंसिपल ऑफ Tissue Processing। उसके बाद है रिसीविंग एंड लेबलिंग। टिश्यू को हमें रिसीव करना है, उसके बाद लेबल करना है, मतलब कि हमें टिश्यू में उस पेशेंट का नाम लिखना है, जेंडर लिखना है और कोई स्पेसिफिक नंबर देना है उस टिश्यू को फॉर आइडेंटिफिकेशन पर्पज़ के लिए। अब चलो हम देखते हैं histopathology असल में होता क्या है। Histopathology मतलब ही हिस्टो, अ, मतलब होता है हिस्टो मीन्स टिश्यू और पैथोलॉजी होता है डिजीज़ कंडीशंस। तो ये ऐसे टिश्यूज़ होते हैं जिनको हम स्टडी करते हैं अंडर माइक्रोस्कोप ताकि उनमें हम डिजीजेस फाइंड अप कर सकें, वही होता है histopathology. अब हम क्यों करते हैं अंडर माइक्रोस्कोप स्टडी इन टिश्यूज़ को? ताकि हम डिफ्रेंशिएट कर सकें कि एक नॉर्मल टिश्यू कौन सा है या एबनॉर्मल टिश्यू कौन सा है, ठीक है। और दूसरी चीज़, जो नॉर्मल सेल्स होती हैं बॉडी में उनमें स्मॉल न्यूक्लियस होता है और साइटोप्लाज्म बड़ा होता है, लेकिन जो एबनॉर्मल सेल्स होती हैं उनमें लार्ज न्यूक्लियस देखने को मिलेगा और स्मॉल साइटोप्लाज्म देखने को मिलेगा। और इससे हमें ये चीज़ हेल्प मिलती है कि हम आइडेंटिफाई कर सकें कि पेशेंट में कोई कैंसर स्टेज तो नहीं आ गया या कोई प्री कैंसर स्टेज तो नहीं आ गया, इन टिश्यूज़ को अंडर माइक्रोस्कोप देखने के बाद, स्टडी करने के बाद। चलिए इंपॉर्टेंट टर्म्स अब हमने पढ़नी है।
सबसे पहले देखनी है बायोप्सी क्या होता है। बायोप्सी होता है removal of tissue from living organism, यानी कि कोई भी लिविंग टिश्यू हम लेते हैं, एक बॉडी में से कोई भी टिश्यू हम लेते हैं, उसको हम कहते हैं बायोप्सी। ऑटोप्सी क्या होता है? अब ऑटोप्सी होता है एक ऑर्गन या टिश्यू को रिमूव करना किसी डेड पर्सन से, किसी डेड पर्सन से टिश्यू या ऑर्गन को रिमूव करना, उसको हम ऑटोप्सी कहेंगे। तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ऑटोलिसिस है। ऑटोलिसिस होती है destruction of tissue by releasing of enzymes present on cells. जो सेल्स में एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं वो एंजाइम्स डिस्ट्रक्शन कर सकते हैं उस टिश्यू का, उसी को हम कहते हैं ऑटोलिसिस, यानी कि खुद ब खुद टिश्यू अपने आप में लाइसिस डिस्ट्रक्शन करता है due to presence of enzymes, यही होता है ऑटोलिसिस। उसके बाद क्या है प्यूट्रिफिकेशन, ये भी होता है डिस्ट्रक्शन ऑफ टिश्यू, लेकिन मगर किसकी वजह से? बैक्टीरिया की वजह से। अगर बैक्टीरिया की वजह से डिस्ट्रक्शन हो जाता है टिश्यूज़ का, उसको हम कहते हैं प्यूट्रिफिकेशन। अब हमने पढ़ना है Fixation क्या होता है। Fixation होता है प्रिवेंट करना, बचा के रखना, एक टिश्यू को बचा के रखना, प्रिवेंट करके रखना, किस किस चीज़ से? ऑटोलिसिस और प्यूट्रिफिकेशन से, तो उसको हम Fixation कहते हैं, यानी कि टिश्यू को बचा के रखना ऑटोलिसिस और प्यूट्रिफिकेशन से, ताकि ये डिस्ट्रॉय ना हो सके, उसको हम Fixation कहते हैं। Fixation हम किस में करते हैं? हम 10% फॉर्मेलिन जनरली यूज़ में लेते हैं। अब देखते हैं Grossing क्या होता है। Grossing के दौरान हमें टिश्यू की एबनॉर्मेलिटी देखनी होती है, इसलिए हम बायोप्सी लेते हैं एक पेशेंट की, उसके बाद उस टिश्यू को फिक्स करते हैं फिक्सेटिव एजेंट में। आपको समझने के लिए मैं बता दूं, हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा टिश्यू लेंगे और उस टिश्यू को एक पैथोलॉजिस्ट देखेगा, नेकेड आई से देखेगा और इस टिश्यू में एक पार्ट उसको देखेगा जिसमें एबनॉर्मेलिटी होगी, तो वो उस पार्ट को कट करेगा, जो एबनॉर्मल पार्ट उसको दिखेगा उसको कट करेगा छोटे छोटे पीसेस में, क्योंकि हमें इतने बड़े टिश्यू की ज़रूरत नहीं है। Grossing के बाद हम इस टिश्यू को Fixation में डालते हैं एज सुन एज पॉसिबल। अब आपको समझ में आ गया होगा Grossing क्या है। Grossing ये होता है कि एक बड़े से टिश्यू में हम छोटा सा पार्ट, जो अफेक्टेड पार्ट हो, उसको रिमूव करते हैं छोटे छोटे पीसेस में और उसको फिर फिक्सेटिव एजेंट में डालते हैं, फिर उसको लैब में इन्वेस्टिगेट करते हैं under microscope. Pathologist seen abnormality in that tissues by naked eye and then cut the tissue into small pieces for examination under microscope. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमने देखी। उसके बाद होता है Decalcification. Decalcification होता है एक process complete removal of calcium salts, यानी कि जो कैल्शियम इस टिश्यू में कैल्शियम्स भी प्रेजेंट हो सकते हैं, उस कैल्शियम को हमने रिमूव करना होता है। जैसे कोई टिश्यू, बोन टिश्यू या टीथ या कोई और कैल्सिफाइड टिश्यू होगा, उसमें हमने क्या करना है, उसको पहले कैल्शियम रिमूव करना पड़ता है।
क्योंकि जब हमने इस टिश्यू की कटिंग करनी होती है ना तो वो नाइफ़ ख़राब हो सकती है। The specimen is soft enough to allow cutting the microtome knife. आगे आपको समझ में आ जाएगा। और जो Decalcification के लिए हम यूज़ में लेते हैं वो नाइट्रिक एसिड लेते हैं, एच सी एल लेते हैं और स्टील वाट्स फ्लूइड लेते हैं। अब हमने पढ़नी है अच्छे से Tissue Processing. ये तो जनरली में आपने समझ लिया क्या चीज़ें हैं। अब हम अच्छे से पढ़ेंगे Tissue Processing. सबसे पहले स्टेप्स इन Tissue Processing में क्या क्या होता है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, टिश्यू जब हमने रिमूव किया उसको क्या कर रहे हैं, हमने फिक्स कर रहे हैं। और फिक्स किस में करते हैं, ये जो आप देख रहे हैं, आपने केमिस्ट्री लैब में भी अगर आप गए होंगे वहाँ पे आपने देखा होगा कि वहाँ पे मछलियाँ होती थी, क्रैब्स होते थे, वो इस बॉटल में, इस तरह की बॉटल में होते थे। तो ये फिक्सेटिव होता है, इसमें फॉर्मलिन और उसमें ये प्रिजर्व रहते हैं। इसमें टिश्यू बिल्कुल सेफ रहता है, प्रिजर्व रहता है, कोई डिस्ट्रक्शन नहीं होती है, कोई पुट्रिफिकेशन नहीं होती है, कोई ऑटोलिसिस नहीं होती है। और जनरली हम टेन परसेंट फॉर्मल्डिहाइड लेते हैं। ये फॉर्मल्डिहाइड इरिटेटिंग आइज़ को करता है और इसी को हम मोस्टली यूज़ में लेते हैं। अच्छा, इस Fixation का वॉल्यूम जो हम लेते हैं वो ट्वेंटी टाइम्स ग्रेटर देन लेते हैं हम टिश्यू से, और इसमें टेन परसेंट बफर फॉर्मेलिन होता है। Thirty seven percent of fixative और इट्स ओरिजिनल परसेंट जो फिक्सेटिव्स होते हैं वो थर्टी सेवन परसेंट अपने ओरिजिनल फॉर्म में पाए जाते हैं। जो पांच मेजर ग्रुप्स हैं फिक्सेटिव्स के वो याद रखें। सबसे पहला है एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में हमने पहले ही देखा फॉर्मल्डिहाइड या ग्लूटाराल्डिहाइड। दूसरा है अल्कोहल्स। अल्कोहल्स की एग्जांपल्स है acetone, methyl and ethyl alcohol. Third one है मर्क्यूरियल, फोर्थ वन है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स और फिफ्थ वन है प्यूकरेट्स। ये सारे क्या आते हैं, पांच ग्रुप्स हैं फिक्सेटिव्स के। उसके बाद है सेकंड स्टेप हमारे Dehydration, यानी कि Dehydration होता है कि हमने वाटर रिमूव करना है इस टिश्यू से, जो इस टिश्यू में वाटर भरा पड़ा है उसको हमने रिमूव करना है। अ, क्यों करते हैं पहले ये जान लेते हैं, क्योंकि हमें, हमें ना इसके बाद जो स्टेप करना है, Dehydration के बाद जो हमारा स्टेप होगा वो हमने इसको पैराफिन वैक्स, अ, में ऐड करना होता है। तो ये पैराफिन वैक्स इस वाटर के साथ मिजेबल नहीं होता है, इसलिए हमने पहले क्या करना होता है, इस वाटर को रिमूव करना होता है। Dehydration को अच्छा कैसे करते हैं हम, लोअर टू हायर कंसंट्रेशन में करते हैं। समझाता हूँ मैं। ये जो आप बॉटल देख रहे हैं, एक जार, ये दो जार, ठीक है, मान के चलते हैं इसमें थर्टी परसेंट होता है अल्कोहल डिहाइड्रिंग डिहाइड्रेशन एजेंट, इसमें उसके बाद होगा फिफ्टी परसेंट अल्कोहल, उसके बाद तीसरा जार होगा उसमें सेवेंटी परसेंट अल्कोहल होगा, उसके बाद और एक जार होगा उसमें नाइन्टी परसेंट अल्कोहल होगा, और एक जार होगा उसमें एब्सोल्यूट अल्कोहल होगा। तो इसी तरह से हम Dehydration करते हैं। टिश्यू को सबसे पहले हम लोअर कंसंट्रेशन वाले अल्कोहल में डालते हैं, जो आप देख रहे हैं थर्टी परसेंट, उसके बाद फिफ्टी परसेंट, उसके बाद सेवेंटी परसेंट, उसके बाद नाइन्टी परसेंट, उसके बाद देन एब्सोल्यूट अल्कोहल में इन एन असेंडिंग ऑर्डर।
चलिए उसके बाद cassettes are passed through a series of increasing, यानी कि जो टिश्यू एक इस तरह की, की कैसेट्स होती हैं, कैसे आगे आपको मैं इमेजेस भी दिखाऊंगा। इस कैसेट्स में टिश-, टिश्यू होते हैं और इन्हीं कैसेट्स को उस बॉटल में हम डालते हैं, इस बॉटल में डालते हैं Dehydration के लिए। आगे चलते हैं। अच्छा, एग्जांपल्स क्या है, एसीटोन इज अ फायर, अगर एसीटोन हम यूज़ में लेंगे एज ए डिहाइड्रेटिंग एजेंट, वो एज अ फायर हैजर्ड होता है। डियाक्सोन जो है ये इसकी कार्सिनोजेनिक प्रॉपर्टी है और ये कॉस्टली भी होता है, इसलिए हम ज़्यादातर एब्सोल्यूट मतलब, अ, अल्कोहल ही लेते हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, हम इथाइल अल्कोहल मोस्टली यूज़ में लेते हैं एज ए डिहाइड्रेटिंग एजेंट। उसके बाद हम देखते हैं Clearing और डीअल्कोहलाइजेशन। अब जो हमने अभी हाइड्रेशन की, अब टिश्यू में क्या आ गया, अल्कोहल आ गया। इस अल्कोहल को अब हमने क्या करना है, रिमूव करना है। क्यों करना है, क्योंकि हाँ इस अल्कोहल के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप जो है वो हमें क्या करना है, इसके साथ पैराफिन वैक्स मिक्स करना है। तो पैराफिन वैक्स उसके साथ मिजिबल नहीं होगा इस डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स के साथ, इसीलिए हमने पहले क्या करना होता है, इस डिहाइड्रेटिंग एजेंट को भी हमने क्या करना है, पहले रिमूव करना है। अब रिमूव कैसे करेंगे, Clearing एजेंट से करेंगे, ठीक है। अब Clearing एजेंट्स कौन से होते हैं वो भी देखते हैं। एग्जाम्पल्स ऑफ Clearing एजेंट आप देखते हैं, जाइलिन हम ज़्यादातर मोस्टली यूज़ करते हैं, टोलिन है, क्लोरोफार्म है, बेंजीन है, सिडार वीड ऑयल है, और ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा होता है। सिडार वीड ऑयल ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा होता है। <clears throat> उसके बाद है टोलिन जो है, क्लोरोफार्म एंड बेंजीन, ये, ये क्या होते हैं, इनकी कार्सिनोजेनिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसलिए हम ज़्यादातर जाइलिन यूज़ में लेते हैं। उसके बाद हमने क्या करना है, Impregnation. दो स्टेप्स लेने हैं। आप देख रहे हैं ये जो आप इमेज में देख रहे हो ना, ये वाली इमेज, ये टिश्यू प्रोसेस हम क्या करते हैं, जब हमने वो कैस्किन लाया उसके बाद हम उन कैसेट्स को इस वाले जार में डालते हैं और इस जार में क्या होता है, पैराफिन वैक्स होता है। अब ये Impregnation क्या होता है, इसका मतलब होता है ये जो पैराफिन है ये उस टिश्यू के सेल्स में एंटर हो जाता है, वो होता है Impregnation, यानी कि सेल्स के बीच की जो गैप्स होती हैं वो ये फिलअप करता है ये पैराफिन वैक्स, उस प्रोसेस को हम कहते हैं Impregnation, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है इनफिल्ट्रेशन। ये दो प्रोसेस ऑलमोस्ट एक साथ ही होती हैं। पहले एक जार होता है, उसके बाद सेम इसी तरह का जार होता है, पहले इसमें फिलअप करते हैं उन कैसेट्स को, उन टिश्यूज़ को, उसके बाद इस, इस जार से निकाल के दूसरे जार में डालते हैं, उसमें भी पैराफिन वैक्स ही होता है। उससे क्या होता है, इंटरनल सपोर्ट मिल जाता है टिश्यूज़ को, जो सेल्स होती हैं उनको इंटरनली सपोर्ट मिल जाता है, वो होता है इनफिल्ट्रेशन, यानी कि पैराफिन वैक्स उसमें एंटर हो जाता है उस टिश्यू में इनसाइड सेल्स के, वो होता है इनफिल्ट्रेशन।
उसके बाद देखते हैं हम, अच्छा टेम्परेचर जो पैराफिन वैक्स का होता है वो 56 से 60 डिग्री तक होता है। It changed according to quality of paraffin wax but not more or less than two. Melting point change हो जाता है पैराफिन वैक्स का कि वो किस क्वालिटी का होगा उसी हिसाब से उसका मेल्टिंग पॉइंट चेंज हो जाता है, लेकिन वो लेस देन टू या मोर देन टू नहीं होता। चलिए नेक्स्ट है उसके बाद Embbeding, जिसे कास्टिंग भी कहते हैं या ब्लॉकिंग भी कहते हैं। ये जो आप इमेज में साइड में देख रहे हैं ना, ये होती है Embbeding. अभी मैं दिखाऊंगा, समझाऊंगा। Tissue is surrounded by paraffin wax, carbowax. It provides external support to the tissues. अभी हमने क्या पढ़ा था, इन्फिल्ट्रेशन। इसमें हम क्या करते थे, टिश्यू को इंटरनली सपोर्ट प्रोवाइड करते थे। अब Embbeding में क्या करते हैं, अब यहाँ पे इमेज में देखें, ये जो आप कैस्केट देख रहे हैं यहाँ पे, ये इसमें हम बीच में, इसके बीच में हम क्या डालते हैं, टिश्यूज़ को डालते हैं। और टिश्यू को डालते भी हैं अकॉर्डिंग टू किस तरह का टिश्यू, वर्टिकली वर्टिकली डालना है, हॉरिजॉन्टली डालना है, वो डिपेंड करेगा टिश्यू कौन सा है। इस इन एल मोल्ड्स के बीच में हम उसको डालते हैं। उसके बाद इसमें हम क्या डालते हैं, पैराफिन वैक्स, अनटिल ये पैराफिन वैक्स थोड़ा सा सॉलिडिफाई हो। इससे क्या होता है, इस टिश्यू को एक्सटर्नली सपोर्ट मिल जाता है। Impregnation और इन्फिल्ट्रेशन से टिश्यू को इंटरनली सपोर्ट मिलता था, लेकिन Embbeding से इसको इन एक्सटर्नली सपोर्ट मिलता है इस टिश्यू को, ठीक है। इसको हम फिलअप करते हैं इस पैराफिन वैक्स में, ठीक है, आया समझ यहाँ तक। चलिए, प्लास्टिक, आजकल प्लास्टिक Embbeding कैस्केट्स भी यूज़ में लेते हैं। और tissue with embedding medium is called. अब ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे, इसके इसमें टिश्यू भी भरा है और इसमें पैराफिन वैक्स भी भरा है। जब टिश्यू को हम एम्बेड करें, ठीक है, तो इसको कंबाइनली क्या बोलते हैं हम, ब्लॉक बोलते हैं, ब्लॉक, ठीक है। तो ब्लॉक बन गया। अब ये ब्लॉक रेडी है हमें सेक्शन कटिंग के लिए, यानी कि इसको हमें अब कट करना है। हमने टिश्यू को छोटे छोटे पीसेस में कट करना है। अब ये हो गया रेडी। अब कार्बोवैक्स, पैराप्लास्ट, सेलोरिडीन ये मोस्टली हम यूज़ में लेते हैं Embbeding के लिए। उसके बाद है ट्रिमिंग। ट्रिमिंग क्या होता है कि ये जो पैराफिन वैक्स एक्सेस यहाँ पे हो गया है, इसको हम क्या करते हैं, ट्रिम करते हैं, कट करते हैं, ताकि हम एक्सपोज कर सकें किसको, हम एक्सपोज कर सकें टिश्यू को। तो हम एक्स्ट्रा जो पैराफिन वैक्स लगा हुआ है इस ब्लॉक पर, उसको हम कट करते हैं, ट्रिम कर, ट्रिमिंग करते हैं। चलिए, अब ये जो इमेज आप देख रहे हैं, यहाँ ये Embbeding है। पहली इमेज जो आप देख रहे हैं, ये एल मोल्ड्स इनको बोलते हैं। ये साइंटिस्ट थे ल्यूक हार्ट, उन्हीं के नाम पे इसको नाम पड़ा। तो ये ब्रास के बने हुए होते हैं या स्टील के बने हुए होते हैं, ठीक है। इसको आप अकॉर्डिंगली साइज़, जिसका जितना बड़ा टिश्यू होगा, इस तरह से और इस तरह से मूव करवा सकते हैं। जितना बड़ा टिश्यू होगा उतने बड़े आप ब्लॉक्स बना सकते हो।
और आजकल लेटेस्ट ये वाला यूज़ में लिया जाता है। और अब क्या करते हैं, इस इस वाले पॉइंट में बीच में टिश्यू डालते हैं और ये जो ये रबर टाइप आप देख रहे हैं, इसको इसके ऊपर डालते हैं और इसमें फिर हम पैराफिन वैक्स डालते हैं Embbeding के लिए। तो ये हमारा Embbeding तैयार हो गया, ठीक है, टिश्यू। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा सेक्शन कटिंग। अब ब्लॉक तैयार होगा, अब हमें क्या करना है, कटिंग करनी है इस ब्लॉक की। For cutting the tissue is mostly uses, tissue को कट करने के लिए जो हम यूज़ में लेते हैं वो रोटरेटरी माइक्रोटोम यूज़ में लेते हैं। अब मैं इमेज के ज़रिए से आपको समझाऊंगा थोड़ा सा पढ़ना क्या है इसमें। ये जो आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख रहे हो ना, इतनी इतनी बड़ी इतनी बड़ी, ये ब्लेड्स लगी हुई होती हैं एक माइक्रोटोम में। और ये जो ये वाला पॉइंट आप देख रहे हो ना, ये ब्लॉक है जो अभी हमने बनाया, ब्लॉक इसमें फिक्स्ड होता है, ठीक है। अब ये कैसे वर्क करता है अभी मैं बताऊंगा आपको। इसमें ये आप हैंडल साइड में देख रहे हो ना, हैंडल, ये यहाँ से भी ये हैंडल हाथ में आ जाती हैं। इसको हम ऐसे ऐसे घूम घुमाते हैं घुमाते हैं, रोटेट करते हैं। इसके रोटेट करने से ये जो यहाँ पे ये जो ब्लॉक हमने बनाया था इसमें फिक्स हुआ है, ये ऊपर नीचे करता रहता है इसके रोटेट होने से। अब ऊपर नीचे जब हो जाता है, यहाँ पे ब्लेड्स लगी हैं, ब्लेड्स ये आप देख रहे हैं ना, ये ब्लेड लगी है सारी यहाँ पे, तो देखिए कितने थिन कट से करता है ब्लॉकिंग। तो यही होती है हमारी सेक्शन कटिंग। छोटे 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 टुकड़ों में हम इसको कट करते हैं। आया समझ यहाँ तक है प्रोसेस। ये तीसरी इमेज में आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे रोटेटर चला रहा है और ये ब्लेड यहाँ पे छोटी सी लगी है और ये यहाँ पे पैराफिन यानी कि ब्लॉक की कटिंग होती हो रही है। यहाँ पे भी आप देखते हैं ये ब्लॉक लगा हुआ है यहाँ पे और ये थिन सेक्शन कटर्स यहाँ पे आप देख रहे हैं, ठीक है। चलिए अच्छा, हम जो ये थिकनेस होती है ना, कट कट जो हम देते हैं लगाते हैं, ये हम three to five M M thickness की कट लगाते हैं फॉर एग्जामिनेशन के लिए अंडर माइक्रोस्कोप। इस कट को हम क्या करते हैं फिर, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसको हम किस में डालते हैं फिर, वाटर बाथ में। वाटर बाथ क्या होता है, मतलब कि इस तरह का, का इसमें वाटर होता है, थोड़ा सा उसमें वो गर्म होता है, तो उसी में इस कट को हम डालते हैं ताकि रिंकल्स जो इसको लगे हैं इन कट्स को वो रिमूव हो सकें, वो थोड़ी सी ग्रीजनेस भी थोड़ी सी रिमूव हो सकें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उसके बाद we put slide in this jar. उसके बाद क्या करते हैं हम, डीपैराफिनाइजेशन, मतलब क्या, slide is coated with egg Meyer's albumin. अब हमने क्या करना है, जो पैराफिन लगा हुआ था उसको हमने क्या करना है, रिमूव करना है, ऑब्वियसली करना है रिमूव, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम स्लाइड इस तरह की लेते हैं, स्लाइड ऐसे ली हमने, ठीक है। अब स्लाइड जब हमने ली, इसमें हम क्या करते हैं, ये यहाँ पे एग, जो एग होता है ना, एग, एग का वाइट पोर्शन और उसमें कुछ और चीज़ें मिक्सड होती हैं, उसको हम एल्ब-, अ, कहते हैं, उसको हम कहते हैं मेयर्स एग, ठीक है, मेयर्स एग, इस तरह से। तो ये मेयर्स एग यानी कि एग का वाइट इस स्लाइड पे थोड़ा सा इस तरह से लगाते हैं, ताकि जो, ताकि जो हम सेक्शन यानी कि जो अभी हमने सेक्शन कटिंग की उस वो इसके साथ चिपक जाए, ठीक है, वो इसके साथ, वो टिश्यू इसके साथ चिपक जाए इस स्लाइड के साथ। The section of slide should be slightly warmed. अब उसके बाद हम क्या करते हैं, इस स्लाइड को थोड़ा सा क्या करते हैं, वार्म करते हैं, ताकि जो वैक्स अगर और भी होगा तो वो मेल्ट हो सके और सिर्फ टिश्यू उस स्लाइड पर क्या हो सके, स्टिक हो सके। Put slide into xylene jar because complete remove the paraffin wax, यानी कि पैराफिन वैक्स को हमने कम्प्लीटली रिमूव करना है इसमें जाइलिन Clearing एजेंट से। और उसके बाद है हाइड्रेशन। अब हाइड्रेशन क्यों करते हैं, अब डी पैराफिनाइजेशन हमने की, पैराफिन को रिमूव हमने किया, अब हमने क्या करना है, हाइड्रेशन करनी है। यानी कि हाइड्रेशन क्या होता है, वाटर ऐड करना है इस, इसको हमने, इस टिश्यू को हमने अब वाटर ऐड करना है। अब क्यों करना है, क्योंकि, अ, हाइड्रेशन के बाद हमारा जो स्टेप होगा वो स्टेन हमें करना है, यानी कि कलरिंग करनी है, ठीक है। तो कलर देना है, तो कलर देने के लिए हाइड्रेशन ज़रूरी होती है, इसलिए हम पहले ही उसको हाइड्रेट करेंगे उस टिश्यू को। हाइड्रेशन अब यहाँ पे कैसे करते हैं hydration, from higher to lower concentration, ठीक है। कैसे, सबसे पहले हम डालेंगे 90% ऑफ, ये हमने माना 90% इस जार में अल्कोहल होगा, उसके बाद 70% होगा, उसके बाद 50% अल्कोहल होगा, तो हायर टू लोअर कंसंट्रेशन, उसके बाद देन डिस्टिल्ड वाटर, आया समझ। तो ये होती है हाइड्रेशन की मेथड, प्रोसेस, किस तरह से हम करते हैं हायर टू लोअर कंसंट्रेशन में इस उस टिश्यू को हम डालते रहते हैं, डालते रहते हैं ताकि इसमें हाइड्रेशन आ सके, ठीक है। उसके बाद हमने स्टेन करना है, जब हाइड्रेशन कंप्लीट हो गई उसके बाद हमने, अ, कलर देना है ताकि हम अंडर माइक्रोस्कोप उन स्ट्रक्चर्स को देख सकें, आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। तो स्टेन जो हम यूज़ में, अ, लेते हैं वो हेमेटोजाइलिन और इओसिन ज़्यादातर हम यूज़ में लेते हैं। अब ये हेमेटोजाइलिन और इओसिन इसका मेथड कैसे, हम कैसे इसको करते हैं वो, अ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगा या आई बटन पे भी मैं प्रोवाइड कर दूँगा। हमने ऑलरेडी इस पे ऑलरेडी लेक्चर प्रोवाइड किया हुआ है, यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा लंबा जाएगा वीडियो। चलिए कुछ स्पेशल स्टेन्स भी हम यूज़ में लेते हैं, जैसे P A S reticulum stain. Dehydrate the tissue again from, उसके बाद हम, अ, इसको फिर से डिहाइड्रेट करते हैं इस टिश्यू को। उसके बाद हमने Mounting करनी है। अब Mounting क्या होता है, Mounting होता है कि अब इस स्लाइड पे ये जो टिश्यू हमने डाला इसको हमने क्या किया, Staining भी की इस स्लाइड पर। ये आप देख रहे हो ना स्लाइड पे टिश्यू आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे इस पे टिश्यू भी अब स्टेन हमने कर दिया, अब हमें क्या करना है, इस पर कवर स्लिप चढ़ानी है, ठीक है। तो वही होता है एक तरह की Mounting, यानी कि इस स्लाइड पे हमने क्या करना है, कवर स्लिप चढ़ानी है। लेकिन कवर स्लिप चढ़ाने से पहले हम क्या यूज़ में लेते हैं, ये जो आप देख रहे हो ना ये वाला, ये चीज़ें ये होती हैं डी पी एक्स इसे कहते हैं, ठीक है, या कैनेडा बेसल, यानी कि इन ये हम डालते हैं। कैप डालने से पहले हम क्या यूज़ में लेते हैं, डी पी एक्स यूज़ में लेते हैं, आया समझ। अब डी पी एक्स की फुल फॉर्म हम देख सकते हैं, डाइब्यूटाइल प्लाचेट जाइलिन या डिस्टिलिंग, इसकी फुल फॉर्म ये है। और ये ऑयली नेचर का होता है, ये प्रिवेंट कर, अब क्यों डालते हैं ये भी जान लें, इसकी आ, इसका बेनिफिट आप जान लें। एक तो ये ऑयली नेचर होता है और ये प्रिवेंट करता है कि इस स्लाइड में वाटर एंटर ना हो सके। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका बेनिफिट ये है कि ये स्लाइड को फॉर लॉन्गर टाइम के लिए प्रिजर्व करता है। आ, हमने ना इस टिश्यू को फिर इस स्लाइड को हमने प्रिजर्व किया, अगर हमें फर्दर कभी आगे कभी ज़िंदगी में इसको स्टडी करना हो तो ये प्रिजर्व है, ठीक है, ताकि इसलिए हम डी पी एक्स डालते हैं कि हम इसको कभी आने वाले फ्यूचर में भी कभी अगर हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है तो ये सेफ रहे, प्रिवेंट रहे, प्रिजर्व रहे। अब हम पढ़ेंगे Automatic tissue processor क्या होता है। इस Automatic tissue processor को पढ़ने से पहले हम इमेजेस देखेंगे ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। Automatic tissue processor नाम से ही बताता है, जो हमने अभी Tissue Processing की वो तो हमने मैनुअली की, उसमें तो लंबा प्रोसेस गया, लेकिन ये एक ऐसी मशीन है जो ये प्रोसेसेस क्या करती हैं, ऑटोमेटिकली करती हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इमेजेस और समझते हैं सारा माजरा। तो सबसे पहले ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये वाली, ये होती है Automatic tissue processor. अब इसमें ये बास्केट्स लगे हुए होते हैं, ठीक है, बास्केट्स आप ये यहाँ पे भी देख रहे होंगे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, Grossing जब की हमने, यानी कि जो अफेक्टेड पार्ट था टिश्यू का उसको हमने कट किया छोटे पीस में, और उसके बाद हम इस कैस्केट में उसको डालते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ना कैसेट, कैसेट्स इसमें हम डालते हैं और इसमें हम उस पेशेंट का स्पेसिफिक नंबर भी डालते हैं। इस कैसेट को हम इस बास्केट में डालते हैं, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना बास्केट, इस बास्केट में डालने के बाद हमने क्या करना है, ये जो आप देख रहे हैं ये टॉप होता है इस बास्केट का, ये ये टॉप होता है बास्केट का, ठीक है। तो ये ये टॉप किसके साथ अटैच हो जाता है, इस यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं ना इमेज नंबर थर्ड, इसके साथ अटैच्ड हो जाता है ये वाला हैंडल। ये जो टॉप होता है इस बास्केट का, ये यहाँ पे इस रोटरी माइक्रोटोम के साथ अटैच्ड हो जाता है। यहाँ तक आया समझ। उसके बाद जब हमने ये लिफ्टिंग हैंडल, सॉरी ये जो बास्केट है टॉप इस पर लगा दिया यहाँ पे इमेज नंबर थर्ड में, और कैसेट्स भी इसमें हमने डाले। उसके बाद इस प्रोसेस में क्या होता है, हम क्या करते हैं, इस प्रोसेस इस इस बास्केट को हम इस फॉर्मलिन में डालते हैं Dehydration के लिए। यहाँ पे फॉर्मलिन भी लगा है, अल्कोहल लगा है, ठीक है, सारी चीज़ें वैक्स लगी हैं। तो अकॉर्डिंग टू प्रोसेस के हिसाब से यहाँ पे जाता है, ठीक है। अब ये इसको रोटेट करता है इसमें। जब हम इसको नीचे डालेंगे इस इस बास्केट में, फॉर्मलिन में, तो ये जो अब ये बास्केट है ना, ये इस तरह से रोटेट करती हैं, रोटेट करते हैं, ठीक है। आया यहाँ तक समझ। इसके बाद ये जो ये दो स्टेप्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे इन्फिल्ट्रेशन एंड Impregnation यहाँ पे होती हैं। ये इन दोनों जार्स में क्या होता है, वैक्स भरा हुआ होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इन Impregnation होती है, उसके बाद इन्फिल्ट्रेशन होती है। यानी कि ये टिश्यूज़ खुद ऑटोमेटिकली हमने इसको टाइम सेटअप करके रखा हुआ होता है, तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर जाते हैं और यहाँ पे इस जार में और इस जार में आ जाते हैं, ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, ठीक है। तो इसकी वीडियो में कभी आपको दिखाऊंगा किस तरह से ये वर्क करता है। उसके बाद पैराफिन वैक्स में इसको डालते हैं और ये सुबह तक इसको हम फिर निकालते हैं जब ये कंप्लीट होगा। तो इसमें हम इसमें ना कुछ लिफ्टिंग हैंडल, ये आप ये जो देख रहे हैं ना यहाँ पे, ये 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 लिफ्टिंग हैंडल होती है। हैंडल, लिफ्टिंग हैंडल मतलब क्या, इस बास्केट को ऊपर की तरफ खींचना या नीचे की तरफ लेके आना इन जार्स में, इसको कहते हैं हम लिफ्टिंग हैंडल। और ये जो स्विचेस आप देख रहे हो ना, इसके इसमें ऑन ऑफ बटन होता है, प्रोग्राम टाइमर होता है, आपने कितनी देर में इसको प्रोग्राम को करना है, एक घंटे करना है, दो घंटे करना है। और इसमें आपका एक तो प्रोग्राम टाइमर हो गया और ऑन ऑफ हो गया और डिले टाइमर होगा, आपको कितनी टाइम इसको डिले करवाना है इस प्रोसेस को, ये सारी चीज़ें इन स्विचेस में लगी हुई होती हैं, ऑटोमेटिकली होती हैं। तो होप यहाँ तक आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम वापस चलते हैं। अब यहाँ पे आपने देखा कि प्रोसेस Grossing करने के बाद हम उस टिश्यू को उस कैस्केड में डालते हैं जो मैंने अभी बताया सीरियल नंबर के साथ, ताकि हम आइडेंटिफाई कर सकें उस टिश्यू को किस पेशेंट का है। उसके बाद हम उस बस उस we put this tissue in the basket and यानी कि उस कैस्केड को हम उस बास्केट में डालते हैं। और जो होता कंटेनर होता है उसका टॉप वो अटैच्ड होता है उस रोटेटर मशीन के साथ जो मैंने अभी आपको बताया उसका टॉप। तो उसमें लिफ्टिंग हैंडल होती हैं जो मैंने बताया कि दो स्टेप्स में उसको पहले ये अगर लिफ्टिंग हैंडल है उसको ऊपर ऊपर की तरफ दो दफ़ा हमने खींचना होता है ताकि वो ऊपर जा सके लिफ्टिंग हैंडल। अगर नीचे भी लाना हो तो दो स्टेप्स में पहले और उसके बाद दूसरा दो स्टेप्स में वो नीचे भी आ जाती हैं। उसके बाद मेन स्विच होता है, ये इंडिकेट करता है light indicates the machine is on, यानी कि जो इंडिकेटर उसका होता है वो लाइट होती है इंडिकेटर, और ये इंडिकेट करता है कि मशीन ऑन है मेन स्विच। रोटेटरी स्विच ये होता है कि जो इसका लाइट होता है इसका इंडिकेटर वो लाइट डिपेंड करता है कि हाँ ये रोटरी स्विच है, और इंडिकेट करता है कि रोटर स्टार्ट हो गया है। उसमें बास्केट्स को प्रॉपर मिक्सिंग मिलती है, ठीक है। उसके बाद है प्रोग्राम टाइमर, इसमें हम प्रोग्राम को सेटअप करते हैं कितने कितने टाइम हमने रखा। उसके बाद डीले टाइमर यानी कि डीले मत करना है Tissue Processing. उसके बाद है position display, indicate it helps to know that which, ये पोजीशन डिस्प्ले वाला बटन जो है ये हमें बताता है कि इस वक्त जो कंटेनर है वो कौन से कंटेनेंट में, कौन से वाले बास्केट में है, वो फॉर्मेलिन में है, वो जाइलिन में है, ठीक है। तो ये हमें पोजीशन डिस्प्ले वाला बताता है। अब चार प्रोसेसेस होती हैं Automatic Tissue Processor में। पहले हमने देखा Fixation फॉर्मेलिन था, उसके बाद Dehydration लगे हुए हैं बास्केट्स आपने देखा, उसके बाद clearing infiltration after one hour basket is automatically lifted, तो एक घंटे के बाद लिफ्ट ये बास्केट ऑटोमेटिकली ऊपर आ जाता है और दूसरे कंटेनर में आ जाता है। तो इस, इसमें टोटल कितने कंटेनर्स होते हैं, दस से बारह कंटेनर्स हो सकते हैं। Dehydration के लिए हम मोस्टली जो यूज़ में लेते हैं आइसोप्रोपाइल या एसीटोन यूज़ में लेते हैं, ठीक है। तो ये आपने अच्छे से यहाँ पे देख लिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फॉर्मेलिन है, फॉर्मेलिन, अल्कोहल, अल्कोहल, ठीक है, एसेंडिंग डिसेंडिंग, Dehydration हाइड्रेशन के लिए ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब। अच्छा चलो, thanks for watching, hope कि ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।